हेलो वल्कम दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल अमेजिंग हजारी पर मैं हूँ अपरार हजारी और आज हम बात करेंगे बालवीर का ट्रेलर के बारे में और आज हम उसका रिव्यू भी करेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते ह पहले अपना मुक्का बांद यह और मार यह इस लाल बटन पर इससे अब हमारे चैनल से जूर जाएंगे और चैनल की जो वीडियो साती है उनकी नोटिफिकेशन पाने के लिए यह बेल आइकन को मारे थप पर और यह ओल वाला ओप्शन सेलेक करें इससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी दोस्तो मंगलवार रात को आठ बजे बालवीर का ट्रेलर आ गया है फाइनली हम लोग का इंतिसार खतम हो है और डेट भी रिलीस कर दिया गया है डेट उसका बता दिया है डेट है दस सेप्तमबर आठ बजे से सब टीवीर पर जो के आठ बजे उसका पहले का भी टाइम था अब भी उसका आठ बजे का ही टाइम है तो आठ बजे ही आएगा चलिए और क्या-क्या खास देखने को मिला है चोटा बालवीर कौन है इसका ब पर सइसे ध्यान नहीं देगा जैसे ए 125 क्या होगा बालियारम रिलीज होता है तो सब्सक्राइब कि पर दूसरा आफी को साथ में अधया हए बालवीर ऑल्रेडी पॉपिलर है ज्यादा है वह सारे लोग उचसे देखते हैं फर्स सीजन बहुत सुपर इट रहा उसका इसलिए सब्टी भी ने सोचा है कि बालवीर पर ज्यादा मेनत करने की जरूरत है नहीं क्योंकि वह पहले से सुपर इट है हाँ उसको और भी ज्यादा अलग तरीके से दिखाने की कोशिश जरूर की गई है तो चलिए आज जैसे कि मैंने पहले आपको अनुमान में पताया था जैसा बिल्कुल वैसा ही चल रहा है जिस दिन तेरा क्या होगा रिलेज हुआ उस दिन हमें डेट भी मिल गया बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछ रहते बालवीर कब आएगा तो लो भाई डेट आ गई है अब इंतजार करो ब सेलर दिखाया गया और इसमें सबसे पहले अटी टूइस किया गया है छोटा बालवीर को सबसे पहले तो सोनी का लोगो आता है सोनी का लोगो जैसे हट भाइख तो यह फिर खेंकिorang दो काही दूसरे मिरर में जाके टख्राता है तो यह एसा fel देता है जैसे कि हम season बन में बालवीर देखते थे और बैट को भी मतलब कि वालवीर खेलता था तो मतलब कुछ ऐसा ही लगता है देख jumped लगता कि हाँ यही छोटा बालविर है चलिए आगे हम देखते हैं आगे हमें क्या देखने को मिला है बतलब के फिर यह जो छोटा बालविर है इसको सल्मान खान का फैन दिखाया गया है जैसे कि सब्टीवी ने दो तीन दिन पहले दो दिन पहले एक पोस्ट शेयर किया था जिसमें हमें किया था कि कौन है वो जो सल्मान खान का सबसे बड़ा फैन है और उस पर बालवीर की नजर है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये बालवीर के स्टोरी लाइन से जुरी हुई है ये वैसा ही है जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले कि मेरा अनुमान ही कि ये जरूर बालवीर के story से जुरी वही है तो ये जुरी वही है ये जो छोड़ा बालवीर है वो इस serial में सल्मान खान का बहुत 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 फैन है और ये वह डायलोग बोलता है जो कि हमने इससे पहले सुना था कि स्वागत नहीं करोगे मेरा और इसमें इसके हाथ पे थोरा से एक दूसरा निशान दिखाया गया है जैसा कि हमें बालवीर के हाथ में परीतारा का निशान देखने को मिला था लेकिन ये दूसरा निशान है परीतारा का नहीं है और इस नि बैक्गराउंड में चलती रहता है दो आवाज आप खुद ही सुन सकते हैं चलते रहते हैं दायलोग में आपको क्यारती है और बालवीर और उसके साथ एक आंदी आता है और तुमना सा आने के बाद पिर वो क्या बोलती है कि अब धर्टी का तबाई देख बालवीर और वहां पर तूफान लाती है वहाँ लोग किरकेट खेलते हैं छोटा बालवीर वहाँ पर एक गड़ा हो जाता है और तिम्ना सा चली जाती है यह कार है वहाँ पर उस कार में छोटा बालविर की एक दोस्त बैटी भइंगा इसके जो चोटा बालविर है इसके साथ दो और दोस्त है या अकेल़ा नहीं दिखिए कहा शोव में इसका दोस्त है लेकिन उन दोस्तों के पर शक्तिया होंगी या नहीं यह तो नहीं पता कि साहथ नहीं होगी यूझिशक इनके जो जैसे कि हमें first season में दिखाया गया था कि बालवीर है और उसके दो दोस्त है, मानो और महर तो इसी में भी दो दोस्त है, एक तो यही लर्गी है जो यहां पे गार में बैठी है जो मतल़की मुसीबत में है, और एक दूसरा लर्गा है Schlied इस trailer में नहीं दिखाया गया लेकिन मैं आपको दूसरे इसमें दिखा दूँगा नेक्स्ट वीडियो आने वाला है जो बालवीर रिटरंस के शूटिंग का होगा अगर आपको वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए क्योंकि मैं बालवीर का जो बालवीर का फर्स सीजन का बहुत पुरा कुछ किलिप्स हैं जो बालवीर रिटरंस के शूटिंग का है और यह बिलकुल अलग है यह आउट्डोर शूटिंग का है वह तो इंडोर शूटिंग था बैक्ग्राउंड में ग्रीन परदा लगा की यूज होता था लेकिन यह अलग है यह रियल लगता है और काफी अच् यह बालवीर जो मतलब की जो रिलीज डेट आने से पहले का है मतलब बालवीर रिटरंस के शूटिंग का है लेकिन बालवीर रिलीज डेट से पहले का है चलिए हम ट्रेलर को आगे कंटीनियो देखते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें और हमें दिखाई गई है और जैसे ह आता भी है बट्रून को लगता है कि बालवीर नहीं आती है तो यह जो विवान है मतलब थोटा बालवीर है वो खुद ही कोच जाता है अपने दोस्त को बचाने के लिए और पीछे से गारी खाई में घिरने वाला रहता है तो बालवीर उसे पीछे से पकर के रखता है और वि भरोसा करता कि बालवीर आता है बालवीर आता है लेकिन वे विवान है जो बोल रहा है कि बालवीर कोई नहीं आएगा मतलब कि उसे बालवीर पर भरोसा नहीं है यह सो का सबसे बड़ा ट्विस्ट है जिसे छोटा बालवीर बनना है उसे खुद इस पर भरोसा ही नहीं है क बालवीर किसी की मदद करने के लिए आ सकता है तो यह मुझे लगता है कि शो का सब्सक्राइब बरा मतलब कि यह तुम भी करोगे बालवीर बनके सच्चाई और अच्चाई की रक्षा और पीछे से बैक्गराउंड में वह आवा चलती है कि आ रहा है बालवीर जो आप अएसे समझ सकते हैं कि कि जिसमें आरन मैं को गाइड कर रहा है कि समझ रहा है बालवीर कंद में अगल सकता है اور यहां पर बालवीर को उसे बालवीर बनाना है दुस्टर बाल्विर बनाना है लिकिन सू मेह साध मानो महर आए या ना है लेकिन इस बार भी हमें दो बच्चे देखने को मिलेंगे वह सब्सक्राइबद शौणी जैसा था वह यह दिखने को मिलेगा उसके सब्सक्राइब कर दिया है तो यह तो काफी अच्छी लगी है बाकी आप मुझे बताइए फिर लाश्ट में एक चीज़ और बाकी रही है लाश्ट में अकूर और शोरिये दोनों तरफ से कूथते और वहां पर ट्रेलर एंड हो जाता है तो कैसा लगा आपको यह ट्रेलर बालविर का आप जरूर बताइएगा हमें कमेंट करके और बालविर के लिए अप कितने एकसाइटेड है जरूर बताइए वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीज़े वीडियो को शेर कीज़े चैनल को पाता हूं तो इसमें जो पॉलम साथ यह बहुत बार ऐसा होता है कि बोल नहीं पाता हूं वह चीज़े क्या आप देखना चाहते हैं जैसे कि मैं एक डायलोग मैंने डाला था जो पिछले बार हुआ था दो तीन बार ट्राइक करना पर रहा था मैं नहीं बोल पा रहा था क्या ऐसा और आप देखना चाहते हैं अगर चाहते हैं तो कमेंट करके बताजिए वीडियो को लाइक कीजिए मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए ठांक यू बाबाए एंड टेक केर अगया है दव से दस सिप्तमबर देट है दस सिप्तमबर आठ बजे अगया है